हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम है हनुमान और आप देख रहे हैं study with HP Swami official YouTube channel. Friends, आज बात करते हैं Directorate of Transport की तरफ से जो भर्ती 2021 में फाइनली आ चुकी है। तो दोस्तों, इसमें जो है STENOGRAPHER, Driver, MTS इत्यादि प्रकार की जो है पोस्टें आ रखी है। वीडियो के अंत तक जुड़े रहेगा। इस वीडियो में हम जो है आपको संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं, जैसा कि क्या इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, कौन-कौन सी वैकेंसीज है और किस पोस्ट के लिए जो है क्या आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस रहने वाला है। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जुड़े रहेगा। जैसा कि नंबर एक पे आप देख सकते हैं Directorate of Transport, यानी जो है ये दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ गोवा की तरफ से जो रिक्रूटमेंट आ चुका है। दोस्तों ये सरकारी नौकरी है, परमानेंट नौकरी है। अगर आप भी चाहते हैं गोवा में STENOGRAPHER बनना या एलडीसी बनना, ड्राइवर बनना, तो दोस्तों एक बार इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और इस फॉर्म को जो है आप एक बार अप्लाई जरूर करिएगा। तो दोस्तों फाइनली बात करते हैं नंबर एक पे असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर। जी हाँ दोस्तों, नंबर एक पे असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की वैकेंसीज है, जिसके कुल ओवरऑल पोस्ट की बात करें तो चार पोस्टें आ रखी है, जिसमें दो अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए है, एससी के लिए एक है और वहीं ओबीसी के लिए जो एक है। दोस्तों अब बात करते हैं आपका जो है क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस रहने वाला है। तो दोस्तों आपका इसमें जो है मिनिमम आपका क्वालिफिकेशन इज टेंथ स्टैंडर्ड। जी हाँ दोस्तों, आपका जो है दसवीं पास होना चाहिए, साथ ही आपका जो है एक डिप्लोमा होना चाहिए जो मोटर व्हीकल या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग ईयर्स में जो है आपका तीन साल का डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग या इसी से रिलेटेड अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों साथ ही साथ मैं बता दूं कि यहाँ आपको जो है नॉलेज ऑफ मराठी, जी हाँ दोस्तों गोवा गवर्नमेंट की तरफ से है तो आपको यहाँ पे जो है मराठी का नॉलेज होना चाहिए। दोस्तों अब नंबर सेकंड पर बात करते हैं, इसमें जो है अपन जूनियर STENOGRAPHER की। जी हाँ दोस्तों, जिस भर्ती का काफी लंबे समय से इंतजार है विद्यार्थियों को जूनियर STENOGRAPHER का, तो दोस्तों इसके भी जो है तीन पद आ चुके हैं। एक पद इसमें अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए है, एक पद ओबीसी के लिए है, वहीं एक्स सर्विसमैन की बात करें तो एक पद। दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट इसकी जो है तीन वैकेंसीज है। दोस्तों इसमें जो है आपका एजुकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में हायर सेकेंडरी मांगा गया है। जी हाँ दोस्तों, आपका बारहवीं पास होना चाहिए तो आप जो है इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपका जो शॉर्ट हैंड का स्पीड होता है सौ वर्ड पर मिनट होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सौ वर्ड पर मिनट आपका शॉर्ट हैंड का स्पीड होना चाहिए और टाइपिंग का जो आपका स्पीड रहेगा पैंतीस वर्ड पर मिनट रहने वाला है।
और दोस्तों साथ ही साथ जो है आपको knowledge of Marathi and Konkani, जी हाँ दोस्तों आपको जो है कोंकणी का नॉलेज होना चाहिए, आपको मराठी का नॉलेज होना चाहिए और आपके पास जो है मिनिमम थ्री मंथ्स का सर्टिफिकेट कंप्यूटर नॉलेज का होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जो सर्टिफिकेट कंप्यूटर नॉलेज का होता है वो भी आपके पास होना चाहिए। सौ वर्ड पर मिनट आपकी शॉर्ट हैंड में स्पीड होनी चाहिए, पैंतीस वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए और साथ ही साथ आपका बारहवीं पास होना चाहिए दोस्तों, तो आप शॉर्ट हैंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं लोअर डिवीजन क्लर्क। जी हाँ दोस्तों, एलडीसी, इसकी जो है बम्पर भर्ती है दोस्तों। एलडीसी की जो है कुल तेरह पोस्टें आ रखी है, जिसमें से कैटेगरी वाइज इन्होंने जो है पोस्टों को दे रखा है, आप यहाँ से जो है देख सकते हैं। वेतन आपका जो लेवल टू पे रहने वाला है। और दोस्तों साथ ही साथ इसमें जो है आपका हायर सेकेंडरी पास होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपका जो है बारहवीं पास होना चाहिए और कंप्यूटर का आपको जो है नॉलेज होना चाहिए और आपका तीस वर्ड पर मिनट आपका जो है इंग्लिश टाइपिंग होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, और आपको जो है knowledge of Konkani and Marathi. जी हाँ दोस्तों, Goa गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग आपको जो है कोंकणी आनी चाहिए और आपको जो है मराठी भी आनी चाहिए। दोस्तों अब नेक्स्ट बात करते हैं फोर ड्राइवर की। तो दोस्तों ड्राइवर की जो है कुल चार पद आ रखे हैं। अगर आप ड्राइवर के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको चार पदों के लिए, दो पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एक ओबीसी का है और एक एक्स सर्विसमैन का है। दोस्तों इसमें आपका जो है सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट आपका जो है दसवीं पास होना चाहिए और साथ ही साथ आपको जो ड्राइविंग लाइसेंस होना बहुत जरूरी है। जी हाँ दोस्तों, आप ड्राइविंग के पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, आपके पास जो है ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए व्हीकल का। आपके पास लाइक लाइसेंस इसमें जो है लाइट व्हीकल का भी हो सकता है और आपका जो है कोंकणी एंड मराठी में नॉलेज होना चाहिए। दोस्तों आप कुछ ड्राइवर के लिए अलग से कुछ सर्टिफिकेट दे रखे यहाँ पे जो नोटेड करके रखा है इन्होंने, ये भी आपके पास जो है होना चाहिए। दोस्तों अब नेक्स्ट बात करते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ नंबर फाइव पे। दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ की यहाँ पे जो कुल दस पदों पे वैकेंसीज पे भर्ती होने वाली है, जिसमें पांच अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए रहेंगे, ईडब्ल्यूएस के दो रहेंगे और एक्स सर्विसमैन के लिए दो पद रहेंगे और पीडब्ल्यूडी के लिए एक पद रहने वाला है। दोस्तों यहाँ पे आपका जो है पास सेकेंडरी स्कूल आपका दसवीं पास होना चाहिए, आपको कोंकणी मराठी का नॉलेज होना चाहिए। और दोस्तों आपके पास जो है इस, अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं होती है तो आपके पास जो है एक इंडस्ट्री ट्रेनिंग में इंस्टीट्यूट में या इसी के इक्विवेलेंट में आपका जो है एक ट्रेड में कोई आपका कोर्स किया हुआ ना होना चाहिए मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, तो आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपका दसवीं पास होना चाहिए। और दोस्तों इसमें भी आपको जो है कोंकणी एंड मराठी का नॉलेज होना दोस्तों बहुत आवश्यक है। और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जो है ऑपरेटिंग का जो सिस्टम होता है, जैसे कंप्यूटर ऑपरेट करना, ऑफिस को कैसे ऑपरेट करते हैं, मशीन्स को कैसे ऑपरेट करते हैं, दोस्तों इसका भी आपको नॉलेज होना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी जो क्या एज लिमिट रहने वाली है और कब से कब तक आप अप्लाई करेंगे और कैसे आप अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों एज यहाँ पे जो है आपकी 45 साल मांगी गई है। जी हाँ दोस्तों, आप 45 साल से कम हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और कैटेगरी वाइज इसमें जो है एज में रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। दोस्तों आप 4/12/2021 से लेके 18/12/2021 तक अप्लाई करेंगे। जी हाँ दोस्तों, 4/12/2021 से लेके आप 18/12/2021 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अभी भी इसमें जो है काफ़ी दिन पड़े हैं, आपने अगर अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो एक बार अप्लाई जरूर करिएगा। और दोस्तों अप्लाई करने से पहले एक बार इस जो भर्ती का जो संपूर्ण ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको एक बार आप जरूर रीड कर लीजिएगा, जो हमने हमारे टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया है। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहें तो साइट का भी विजिट कर सकते हैं। दोस्तों इसमें एप्लीकेशन आपको जो है केवल ऑनलाइन मोड में ही अप्लाई करना है। इन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट भी दे रखी है, आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके जो है संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए धन्यवाद। ऐसे ही अपडेट पाने के लिए हमारे इस चैनल को आज ही अभी सब्सक्राइब करें।